सो है गाइस, स्वागत आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Mr. Dkay में। एंड आज हम जिस शेयर के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है JP associates limited. JP group की कंपनी है। आप देखोगे जयप्रकाश एसोसिएट्स के अंदर कल आपको यूसी लगते नजर आया दस परसेंट का, ठीक है, और आज के दिन स्टॉक के अंदर हो गया करेक्शन साढ़े पाँच परसेंट के आसपास। तो ऐसा क्यों हुआ है? कल स्टॉक के अंदर तेजी बनी, इसके पीछे का रीजन मैंने आपको बताया, दो बड़े रीजन थे। नंबर एक, आप देखोगे कंपनी की बड़ी डील होती हुई नजर आई है। कंपनी ने अपना जो सीमेंट यूनिट है उसको सेल किया है। उसके साथ साथ आप देखोगे वॉल्यूम लगने की वजह से नीचे से स्टॉक के अंदर पंप आया है। और वहीं आप देखोगे कल के दिन बड़ी बल्क डील भी देखने को मिली थी, तो आज के दिन वो हमें ऊपर से प्रॉफिट बुकिंग होते हुए नजर आया, जिसकी वजह से स्टॉक के अंदर ये करेक्शन हुआ है। जी हाँ, आज स्टॉक के ऊपर बिकवाली का दबाव था, जो ऊपर से माल बेचा गया, इसी वजह से आप देखोगे ये स्टॉक के अंदर गिरावट आई है, क्योंकि कल के दिन स्टॉक के अंदर टेन परसेंट की तेजी बनी थी, ठीक है, और सुबह सुबह भी स्टॉक के अंदर तेजी बनी थी, क्योंकि कल के जो एएम ऑर्डर वगैरह थे वो आपने देख ही लिए थे, उसके ऊपर भी मैंने आपको क्लियर बता दिया था। तो यहाँ पर जो गिरावट हुई है उसका रीजन समझ में आ गया ना आपको, प्रॉफिट बुकिंग हुआ है। अब मेन बात आती है कल के लेवल्स को लेकर, कल क्या हो सकता है स्टॉक के अंदर, क्या स्टॉक के अंदर तेजी बनेगी या फिर स्टॉक जो ना आपको और ज़्यादा गिरते हुए नजर आ सकता है, फ्रेश बाइंग करनी चाहिए या फिर नहीं। उसके साथ आप देखोगे डालमिया भारत के साथ कंपनी ने जो ना एक सौदा किया है, उसके अंदर पाँच हज़ार छः सौ छियासठ करोड़ में कंपनी ने जो ना अपना सीमेंट यूनिट और जो ना एक पावर प्लांट बेचा है, थर्मल पावर प्लांट, ठीक है। तो इन सब का सौदा हुआ है छः पाँच हज़ार छः सौ छियासठ करोड़ में। तो इन सब से कंपनी अपना जो डेट है वो कम करते हुए नजर आएगी। उसके साथ साथ आप देखोगे जयप्रकाश पावर भी अपना जो डेट है वो कम करते हुए नजर आएगी। तो इन फ्यूचर में स्टॉक के अंदर तेजी बनना लाजमी है। तो अब मेन बात आती है, क्या इस स्टॉक के अंदर करंट प्राइस पर बाइंग करना सही रहेगा? कल के दिन भी हमारे पास कमेंट आए थे कि सर सुबह सुबह इसके अंदर एंट्री ले लें, मैंने उनको बिल्कुल साफ मना कर दिया, भाई अब कोई बेनिफिट नहीं है स्टॉक के अंदर, आज तेजी बनी है तो कल स्टॉक जो है ऊपर से गिरते हुए नजर आ सकते हैं, क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग हो सकता है। तो ऐसे में फ्रेश एंट्री लेना थोड़ा खतरा हो सकता है। वहीं आप देखोगे जो वॉल्यूम लगी है आज के दिन सात करोड़ पंद्रह लाख के आसपास जो ना गजब की वॉल्यूम भी लगते नजर आई है एनएससी और बीएससी के अंदर। तो ऊपर से जो माल है वो निकाला गया है। यहाँ पर आप देखोगे एक साल में स्टॉक ने लगभग आपको पाँच परसेंट के आसपास रिटर्न निकाल कर दिया। मार्केट कैप आप देखोगे दो हज़ार सात सौ चौबीस करोड़ की है, ठीक है। और R S I, M F I इसके काफ़ी शानदार आपको हाल फिलहाल देखने को मिल रही हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे आर एस आई के अच्छे लेवल है और एम एफ आई भी आपको जो ना सही लेवल पर ही देखने को मिल रही है, जो कि काफ़ी अच्छी रेंज में, मिड रेंज में है।
तो यहाँ से संकेत करिए बाइंग की तरफ, लेकिन करंट प्राइस पर बाइंग करना थोड़ा खतरा हो सकता है क्योंकि स्टॉक के अंदर थोड़ा और करेक्शन होगा। ये शेयर आपको देखो भाई ग्यारह, दस से ग्यारह की रेंज में आते हुए नजर आ सकता है, ठीक है। उस रेंज में आपको थोड़ी थोड़ी बाइंग करना स्टार्ट करना स्टॉक के अंदर, एज ए लॉन्ग टाइम के लिए स्टॉक को रखिए, आपको अच्छी रिटर्न निकाल कर दे सकते हैं। क्या पता अपना जो बावन वीक हाई है उसको ब्रेक करते हुए नजर आए, जो तेरह रुपये के आसपास है उसको ब्रेक करते हुए नजर आ सकता है स्टॉक, ठीक है। तो इन फ्यूचर में स्टॉक के अंदर तेजी बनना लाजमी है। आप लोग सिर्फ और सिर्फ इस स्टॉक को होल्ड करके रखो, ठीक है। तो इन स्टॉक को, को अगर आपने होल्ड किया है अच्छी बात है, ठीक। और अगर आपने कल परचेज किया है, आज आप इसके अंदर से निकल चुके हो तो भी अच्छी बात है। यहाँ पर आप देखोगे प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग जो है प्रीवियस क्वार्टर में डिक्रीज की है, एफ आई यहाँ पर अपना स्टेक बढ़ा रहे हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे कल के दिन हमें जो है ये बल्क डील देखने को मिली। इसके अंदर आप देखोगे एक करोड़ छत्तीस लाख क्वांटिटी जो है ना वो आपको परचेज होते हुए नजर आई है, ठीक है। उसके साथ साथ आप देखोगे कल के दिन ही आपको आठ लाख सॉरी छियासी लाख के आसपास जो शेयर है वो निकालते हुए भी नजर आए हैं। तो ऐसे में जो होल्डिंग बची है वो भी आज इन्होंने निकाली है, तो ऊपर के लेवल से स्टॉक को जो ना सेल किया है, तो अच्छी बात है इन्होंने प्रॉफिट बुक किया है। तो प्रॉफिट बुकिंग की वजह से ही आपको जो ना स्टॉक के अंदर करेक्शन देखने को मिला है और कोई बड़ी बात नहीं है। तो यहाँ से स्टॉक के अंदर तेजी बनना लाजिमी है, आप लोग होल्ड करके रखिए। तो चलो देखते हैं कल के लेवल्स को लेकर क्या हो सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे भाई एनएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको क्या देखने को मिल रहा है, स्टॉक ने आज हाई लगाया है लगभग बारह चालीस का, ठीक है। ओपन हुआ बारह चालीस पर, यही इसका हाई रहा है क्योंकि कल के लिए जो एएमओ लगा था काफ़ी शानदार लगा हुआ था, तो स्टॉक के अंदर अच्छी तेजी बनी है। उसके बाद स्टॉक टूटा है भाई, दस अस्सी का स्टॉक ने लो लगाया, उसके बाद भी स्टॉक के अंदर रिकवरी आई है। और वहीं आप देखोगे भाई जो एक ऑर्डर लगा हुआ है सेलिंग के लिए पाँच हज़ार एक सौ बयासी क्वान्टिटी का, कुछ बड़ी बात नहीं है। वहीं आप देखोगे ट्रेडेड क्वान्टिटी जो आपको देखने को मिल रही है लगभग छः करोड़ उनतालीस लाख के आसपास, डिलीवरी क्वान्टिटी आप देखोगे तीन करोड़ सात लाख के आसपास, 48% डिलीवरी उठाई गई, तो काफ़ी शानदार डिलीवरी उठी है। तो स्टॉक के अंदर फिर से जो है आप देखोगे रिकवरी हो सकती है। ये जो छः परसेंट का करेक्शन हुआ है ये फिर से रिकवरी में आ सकता है, लेकिन कल का दिन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। नीचे में सपोर्ट की बात करें तो आज का जो लो है दस अस्सी, अगर ये कटता है नीचे में तो फिर जो ये शेयर आपको दस से डाउन जाते हुए नजर, ग्यारह से डाउन जाते हुए नजर आएगा, ठीक है। ग्यारह से दस से ग्यारह की रेंज में आपको जो ना कंसोलिडेट करते नजर आएगा, तो वहाँ पर फ्रेश एंट्री लेना सही रहेगा। अदरवाइज आप देखोगे ऊपर में जो इसका रेजिस्टेंस है, ठीक है, अगर रेजिस्टेंस की बात करें तो ग्यारह पिचहत्तर का इसका रेजिस्टेंस है। अगर स्टॉक इसको ब्रेक करता है तो ऊपर में फिर जो शेयर है ये साढ़े बारह प्लस के लेवल आपको दिखा सकता है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। And thank you for watching the video.